नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूँ कि आप लोग स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज का पाठ शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ प्रश्न पूछ लूँ। तैयार हैं आप लोग? तैयार हैं ना? तो चलिए बताइए ज़रा कि परिवार किसे कहते हैं? हाँ, कोशिश कीजिए। अरे बिल्कुल सही। एक घर में रहने वाले सभी सदस्य परिवार की संरचना करते हैं। यही सोचा था ना आपने? एक घर में एक ही छत के नीचे रहने वाले सभी सदस्य परिवार का हिस्सा होते हैं। अच्छा, अब बताइए आपके परिवार में कौन-कौन है? हाँ, पापा, मम्मी, भैया, छोटा भाई भी है, छोटी बहन, बड़ी बहन, ताऊ जी, ताई जी, चाचा, चाची। अरे वाह, आपके घर में तो बहुत लोग हैं ना। दादा, दादी, देखो कितने सारे लोग मिलकर परिवार बनाते हैं। अच्छा बच्चों, अब मुझे एक बात और बताओ, दादी आपके लिए क्या-क्या करती हैं? बताओ तो। दादी आपके लिए क्या करती हैं? खाना बनाती हैं? जब आप बीमार होते हैं तब दादी क्या करती हैं? आपकी देख रेख करती हैं ना, आपकी सेवा करती हैं। और दादी की देख रेख करने के कारण आप जल्दी ठीक हो जाते हैं। और जब आप सोते हैं तब आप दादी के पास सोते हैं ना, तो दादी कितनी सारी कहानियाँ सुनाती हैं, राजाओं की, परियों की, कभी-कभी भूतों वाली कहानियाँ भी। और आप कितने प्रसन्न हो जाते हैं ना दादी के पास सोकर। ये दादी का प्यार आपके साथ इसलिए है क्योंकि आप उनके लाडले हैं। तो बच्चों, आज हम जो पाठ पढ़ने जा रहे हैं उस पाठ का नाम है दादी माँ। ये आपकी कक्षा की पुस्तक बसंत का दूसरा पाठ है, दादी माँ। तो चलें शुरू करें कहानी। इससे पहले कि हम कहानी का किताब से पाठ करें, मैं आपको कहानी संक्षेप में पहले समझाता हूँ। आप ध्यान से इस कहानी को सुनें और समझें, तब आपको पाठ अच्छे से समझ आएगा।
है ना? शुरू करें। इस कहानी का लेखक अपनी दादी को बहुत प्यार करता है। लेखक को उसकी दादी और उसका घर और भी याद आते हैं जब वह कभी बाहर होता है। वह जल्दी से जल्दी अपने घर पहुँचना चाहता है ताकि वह अपनी दादी से मिल सके। इस समय भी लेखक अपने घर से दूर एक स्कूल के छात्रावास में है। छात्रावास में रहते हुए उसका दिल नहीं लगता। वह चाहता है कि कब छुट्टियाँ पड़ें और वह जल्दी से जल्दी अपने घर पहुँचे। उसके मित्र भी उसे तसल्ली देते रहते हैं कि घबराओ मत, जल्दी ही छुट्टियाँ पड़ेंगी और तुम अपने घर जा सकोगे। ऐसी बातों से लेखक को अपने गाँव की याद आने लगती है। लेखक याद करता है कि बरसात का मौसम बीत जाने के बाद किस तरह तालाब भर जाते हैं। अनेक तरह के पौधे उस बरसाती पानी में गलकर गाँव में चारों तरफ़ अनोखी खुशबू फैला देते हैं। भरे हुए तालाबों को देखकर उसमें नहाने को मन करने लगता है। गाँव के बच्चे उसमें कूद कर नहाने लगते हैं। लेखक कहता है कि किसी भी मौसम का अपना आनंद होता है। लेखक यह भी कहता है कि सभी मौसमों का अपना अपना आनंद है, लेकिन सभी मौसमों के आनंद तो छोड़े जा सकते हैं, पर इन भरे हुए तालाबों में नहाने का लोभ नहीं छोड़ा जा सकता। वह याद करता है कि वह भी एक दो बार ऐसे ही तालाब में नहाया था और एक दो बार नहाने के बाद ही वह बीमार हो गया था। बुखार उतरे ही ना, ऐसे में दादी ने उसकी खूब देख रेख की थी, तब जाकर वह जल्दी से ठीक हो पाया था। वह छात्रावास में जब भी बीमार होता है तो उसे दादी की बड़ी याद आती है, क्योंकि यहाँ दादी की तरह देख रेख करने वाला कोई नहीं। बस डॉक्टर आकर कुनैन की गोलियाँ दे जाता है और मेस का महाराज खिचड़ी। कभी-कभी कोई पानी पूछ लेता है। लेखक याद करता है कि उसकी दादी पारिवारिक सदस्यों की ही नहीं, अपितु गाँव में कोई भी बीमार हो जाए उसकी सेवा करने के लिए झटपट पहुँच जाती थी। दादी के बिना घर के बड़े फैसले नहीं लिए जा सकते। हर काम में दादी का होना अत्यंत आवश्यक है। दादी घर की धुरी है। लेखक याद करता है कि किशन भैया की शादी में दादी ने मानो पूरा घर ही सिर पे उठा लिया है। लेखक यह भी याद करता है कि दादी के सहयोग से ही वह किशन भैया की शादी में औरतों का रतजगा वाला वह स्वांग भी देख सका था। यह सोचकर वह आनंदित हो उठता है। उसकी दादी दयालु हैं। वह रामी की चाची की लड़की के विवाह में मदद भी करती हैं तथा उसका पिछला उधार भी माफ़ कर देती हैं। किंतु लेखक यह बताता है कि दादाजी की मृत्यु के बाद दादी पूरी तरह से टूट गई थी। वह उदास रहने लगी।
पर फिर भी उन्हें घर की चिंता रहती थी। दादाजी के श्राद्ध में उसके पिता और भाई ने दिखावे के लिए बहुत खर्च कर दिया था, जिससे वे कर्जदार हो गए थे। उन्हें कर्ज चुकाने की चिंता सताने लगी थी। ऐसे में दादी उन्हें अपना सोने का कंगन देकर कर्जा उतारने को कहती हैं और उन्हें चिंता मुक्त कर देती हैं। आज लेखक जब किशन भैया के पत्र में यह पढ़ता है कि दादी नहीं रही तो वह टूट जाता है। उसे अपनी दादी बहुत याद आती हैं। वह अपनी दादी के व्यक्तित्व से बहुत प्रभावित है और वह ये भी बताता है कि दादी किस तरह से समाज और परिवार के लिए अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करती रही।
पर सच तो यह है कि ज़रा सी कठिनाई पड़ते बीसों गर्मी, बरसात और वसंत देखने के बाद भी मेरा मन सदा नहीं तो प्रायः अनमना सा हो जाता है। मेरे शुभ चिंतक मित्र मुँह पर मुझे प्रसन्न करने के लिए आने वाली छुट्टियों की सूचना देते हैं और पीठ पीछे मुझे कमज़ोर और जरा सी प्रतिकूलता से घबराने वाला कहकर मेरा मजाक उड़ाते हैं। मैं सोचता हूँ अच्छा अब कभी उन बातों को न सोचूँगा। ठीक है, जाने दो, सोचने से होता ही क्या है। पर बरबस मेरी आँखों के सामने शरद की शीत किरणों के समान स्वच्छ, शीतल किसी की धुंधली छाया नाच उठती है। मुझे लगता है जैसे क्वार के दिन आ गए। मेरे गाँव के चारों ओर पानी पानी हिलोरे ले रहा है। दूर के सिवान से बहकर आए हुए मोथा और साई की अधगली घासें, घेऊर और बन प्याज की जड़ें तथा नाना प्रकार की बरसाती घासों के बीच सूरज की गर्मी में खौलते हुए पानी में सड़कर एक विचित्र गंध छोड़ रहे हैं। रास्तों में कीचड़ सूख गया है और गाँव के लड़के किनारों पर झाग भरे जलाशयों में धमाके से कूद रहे हैं। अपने अपने मौसम की अपनी अपनी बातें होती हैं। आषाढ़ में आम और जामुन न मिले, चिंता नहीं। अगहन में चिवड़ा और गुड़ न मिले, दुख नहीं। चैत के दिनों में लाई के साथ गुड़ की पट्टी न मिले, अफसोस नहीं। पर क्वार के दिनों में इस गंधपूर्ण झाग भरे जल में कूदना न हो तो बड़ा बुरा मालूम होता है। मैं भीतर हुड़क रहा था। दो एक दिन ही तो कूद सका था। नहा धोकर बीमार हो गया। हल्की बीमारी न जाने क्यों मुझे अच्छी लगती है। थोड़ा थोड़ा ज्वर हो, सर में साधारण दर्द और खाने के लिए दिन भर नींबू और साबू। लेकिन इस बार ऐसी चीज़ नहीं थी। ज्वर जो चढ़ा तो चढ़ता ही गया। रजाई पर रजाई और उतरा रात के बारह बजे के बाद। दिन में मैं चादर लपेटे सोया था। दादी माँ आई, शायद नहा कर आई थी।
उसी झाग वाले जल में पतले दुबले स्नेह सने शरीर पर सफ़ेद किनारीहीन धोती, सन से सफ़ेद बालों के सिरों पर सद्य टपके हुए जल की शीतलता। आते ही उन्होंने सर पेट छुए, आंचल की गांठ खोल किसी अदृश्य शक्तिधारी के चबूतरे की मिट्टी मुँह में डाली, माथे पर लगाई, दिन रात चारपाई के पास बैठी रहती। कभी पंखा झलती, कभी जलते हुए हाथ पैर कपड़े से सहलाती, सर पर दालचीनी का लेप करती और बीसों बार छू छू कर ज्वर का अनुमान करती। हांडी में पानी आया कि नहीं, उसे पीपल की छाल से छौंका कि नहीं, खिचड़ी में मूंग की दाल एकदम मिल गई तो गई है ना? कोई बीमार के घर में सीधे बाहर से आकर तो नहीं चला गया? आदि लाखों प्रश्न पूछ पूछ कर घर वालों को परेशान कर देती। दादी माँ को गवई गाँव की पचासों किस्म की दवाओं के नाम याद थे। गाँव में कोई बीमार होता, उसके पास पहुँचती और वहाँ भी वही काम, हाथ छूना, माथा छूना, पेट छूना, फिर भूत से लेकर मलेरिया, सरसाम, निमोनिया तक का अनुमान विश्वास के साथ सुनाती। महामारी और विसूचिका के दिनों में रोज सवेरे उठकर स्नान के बाद लवंग और गुड़ मिश्रित जलधार, गूगल और धूप, सफ़ाई कोई उनसे सीख ले। दवा में देर होती, मिश्री या शहद खत्म हो जाता, चादर या गिलाफ नहीं बदले जाते तो वे जैसे पागल हो जाती। बुखार तो मुझे अब भी आता है, नौकर पानी दे जाता है। मेस महाराज अपने मन से पकाकर खिचड़ी या साबू। डॉक्टर साहब आकर नाड़ी देख जाते हैं और कुनैन मिक्सचर की शीशी की तिताई के डर से बुखार भाग भी जाता है, पर न जाने क्यों ऐसे बुखार को बुलाने को जी नहीं होता। किशन भैया की शादी ठीक हुई, दादी के उत्साह और आनंद का क्या कहना, दिन भर गायब रहती, सारा घर जैसे उन्होंने सर पर उठा लिया हो। पड़ोसी ने आती, बहुत बुलाने पर दादी माँ आती, बहन बुरा न मानना, कार परोजन का घर ठहरा, एक काम अपने हाथ से ना करूँ तो होने वाला नहीं। जानने को यूँ सभी जानते थे कि दादी माँ कुछ करती नहीं, पर किसी काम में उनकी अनुपस्थिति वस्तुतः विलंब का कारण बन जाती। उन्हीं दिनों की बात है, एक दिन दोपहर को मैं घर लौटा, बाहरी निकसार में दादी माँ किसी पर बिगड़ रही थी। देखा पास के कोने में दुबकी रामी की चाची खड़ी है। सोना होगा धन्नो, सूद के आज दे दे, तेरी आँख में तो शर्म है नहीं। मांगने के समय कैसी आई थी, पैरों पर नाक रगड़ती फिरी, किसी ने एक पाई भी न दी। अब लगी है आजकल करने, फ़सल में दूँगी, फ़सल में दूँगी, अब क्या तेरी खातिर दूसरी फ़सल कटेगी? दूँगी मालकिन, रामी की चाची रोती हुई दोनों हाथों से आंचल पकड़े दादी माँ के पैरों की ओर झुकी।
बिटिया की शादी है, मेरे शुभ चिंतक मित्र तो उस बेचारी का निस्तार कैसे होगा?
आप न दया करेंगी मुँह पर मुझे प्रसन्न करने के लिए हटत अभी
आने वाली छुट्टियों की सूचना देते नहा के आ रही हूँ। दादी माँ पीछे हट गईं। जाने दो दादी, मैंने इस अप्रिय प्रसंग को हटाने की गरज से कहा। बेचारी गरीब है, दे देगी। कभी चल चल, चला है समझाने। मैं चुपके से आँगन की ओर चला गया। कई दिन बीत गए, मैं इस प्रसंग को एकदम भूल सा गया। एक दिन रास्ते में रामी की चाची मिली। वह दादी को पूतो फलो नहा, दूधो नहाओ का आशीर्वाद दे रही थी। मैंने पूछा, क्या बात है धन्नो चाची? तो उसने बिह्वल होकर कहा, उरिन हो गई बेटा, भगवान भला करे हमारी मालकिन का। कल ही आई थी, पीछे का सभी रुपया छोड़ दिया। ऊपर से दस रुपए का नोट देकर बोली, देखना धन्नो, जैसी तेरी बेटी वैसी मेरी, दस पाँच के लिए हंसाई न हो, देवता है बेटा देवता। उस रोज तो बहुत डांट रही थी। वह तो बड़े लोगों का काम है बाबू, रुपया देकर डांटे भी न तो लाभ क्या। मैं मन ही मन इस तर्क पर हंसता हुआ आगे बढ़ गया। किशन के विवाह के दिनों की बात है। विवाह के चार पाँच रोज पहले ही औरतें रात रात भर गीत गाती हैं। विवाह की रात को अभिनय भी होता है। यह प्रायः एक ही कथा का हुआ करता है। उसमें विवाह से लेकर पुत्रोत्पत्ति तक के सभी दृश्य दिखाए जाते हैं। सभी पार्ट औरतें ही करती हैं। मैं बीमार होने के कारण बारात में न जा सका। मेरा ममेरा भाई राघव दालान में सो रहा था। वह भी बारात में जाने के बाद पहुँचा था। औरतों ने उस पर आपत्ति की। दादी माँ बिगड़ी, लड़के से क्या पर्दा, लड़के और ब्रह्मा का मन एक सा होता है। मुझे भी पास ही एक चारपाई पर चादर उड़ाकर दादी माँ ने चुपके से सुला दिया। बड़ी हँसी आ रही थी। सोचा कहीं ज़ोर से हंस दूँ, भेद खुल जाए तो निकाल बाहर किया जाऊँगा। पर भाभी की बात पर हँसी रुक न सकी और भंडाफोड़ हो गया। देवू की माँ ने चादर खींच ली। कहो दादी, यह कौन बच्चा सोया है? बेचारा रोता है शायद, दूध तो पिला दूँ। हाथापाई शुरू हुई। दादी माँ बिगड़ी, लड़के से क्यों लगती है? सुबह रास्ते में देवू की माँ मिली। कल वाला बच्चा भाभी, मैं वहाँ ज़ोर से भागा और दादी माँ के पास जा खड़ा हुआ। वस्तुतः किसी प्रकार का अपराध हो जाने पर जब हम दादी माँ की छाया में खड़े हो जाते, अभय दान मिल जाता। स्नेह और ममता की मूर्ति दादी माँ की एक एक बात आज कैसी कैसी मालूम होती है। परिस्थितियों का वात्या चक्र जीवन को सूखे पत्ते सा कैसा नचाता है, इसे दादी खूब जानती थी। दादा की मृत्यु के बाद से ही वे बहुत उदास रहती। संसार उन्हें धोखे की टट्टी मालूम होता। दादा ने उन्हें स्वयं जो धोखा दिया, वे सदा उन्हें आगे भेजकर अपने पीछे जाने की झूठी बात कहा करते थे। दादा की मृत्यु के बाद कुकुरमुत्ते की तरह बढ़ने वाले, मुँह में राम, बगल में छुरी वाले दोस्तों की शुभ चिंता ने स्थिति और भी डामाडोल कर दी। दादा के श्राद्ध में दादी माँ के मना करने पर भी पिताजी ने जो अतुल संपत्ति व्यय की, वह घर की तो थी नहीं।
दादी माँ अक्सर उदास रहा करती। माघ के दिन थे। कड़ाके का जाड़ा पड़ रहा था। पछुआ का सन्नाटा और पाले की शीत हड्डियों में घुसी पड़ती। शाम को मैंने देखा, दादी माँ गीली धोती पहने कोने वाले घर में एक संदूक पर दिया जलाए हाथ जोड़कर बैठी थी। उनकी स्नेह कातर आँखों में मैंने आँसू कभी नहीं देखे थे। मैं बहुत देर तक मन मारे उनके पास बैठा रहा। उन्होंने आँखें खोली, दादी माँ। मैंने धीरे से कहा, क्या है रे, तू यहाँ क्यों बैठा है? दादी माँ, एक बात पूछूँ, बताओगी ना? मैंने उन्हीं स्नेहपूर्ण आँखों की ओर देखा। क्या है पूछ, तुम रोती थी? दादी माँ मुस्कुराई, पागल, तूने भी खाना नहीं खाया ना? चल चल, धोती तो बदलो दादी माँ, मैंने कहा। मुझे सर्दी गर्मी नहीं लगती बेटा, मुझे खींचती रसोई में ले गई। सुबह मैंने देखा चारपाई पर बैठे पिताजी और किशन भैया मन मारे कुछ सोच रहे हैं। दूसरा चारा ही क्या है? बाबू बोले, रुपया कोई देता नहीं, कितने के तो अभी पिछले ही बाकी हैं। वे रोने रोने से हो गए। रोता क्यों है रे? दादी माँ ने उनका माथा सहलाते हुए कहा, मैं तो अभी हूँ ही। उन्होंने संदूक खोलकर एक चमकती सी चीज़ निकाली। तेरे दादा ने यह कंगन मुझे इसी दिन के लिए पहनाया था। उनका गला भराया। मैंने इसे पहना नहीं, इसे सहेज कर रखती आई हूँ। यह उनके वंश की निशानी है। उन्होंने आँसू पोंछकर कहा, पुराने लोग आगा पीछा सब सोच लेते थे बेटा। सचमुच, मुझे दादी माँ श्राप भ्रष्ट देवी सी लगी। धुंधली छाया विलीन हो गई। मैंने देखा, दिन काफ़ी चढ़ाया है। पास के लंबे खजूर के पेड़ से उड़कर एक कौवा अपनी घिनौनी काली पांखें फैलाकर मेरी खिड़की पर बैठ गया। हाथ में अब भी किशन भैया का पत्र कांप रहा है। काली चींटियों सी कतारें धूमिल हो रही हैं। आँखों पर विश्वास नहीं होता। मन बार बार अपने से ही पूछ बैठता है, क्या सचमुच दादी माँ नहीं रही?
बच्चों, कैसी लगी कहानी?
मेरे साथ आपने पाठ किया ना, कुछ नए शब्द आपने देखे होंगे। उन नए शब्दों को बार बार दोहराइए। उन शब्दों को अपनी कॉपी में लिखिए और ढूँढने की कोशिश कीजिए उन शब्दों के अर्थ। बच्चों, इस पाठ में क्वार का महीना, अगहन का महीना, चैत का महीना, माघ का महीना, ये सारे हिंदी महीनों के नाम आए हैं। तो बच्चों, क्या आप कोशिश करेंगे कि हिंदी के बारह के बारह महीने आपको पता हो? कहाँ से पता करेंगे? तो जाइए ना अपनी दादी के पास।
और दादी के पास नहीं तो मम्मी के पास। पता कीजिए हिंदी के बारह के बारह महीनों के नाम। करेंगे ना आप? आप हिंदी के बारह के बारह महीनों के नाम लिखिए और आप ये लिखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हम जो अंग्रेजी महीनों के नाम जानते हैं उन्हें हिंदी में क्या कहते हैं।
बच्चों, यह कहानी हमें बताती है कि घर में दादी की क्या भूमिका होती है। लेखक बताता है कि उसकी दादी
लोगों की सहायता करती हैं, सबसे बड़े प्रेम भाव से रहती हैं। और बच्चों, इस पाठ से हमें ये भी सीखने को मिलता है कि हमें ज़रूरत से ज़्यादा खर्च नहीं करना चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करने पर हम कर्ज में डूब जाते हैं। जिस तरह से लेखक के पिता कर्ज में डूब गए, लेखक के पिता ने अपने पिता के यानी लेखक के दादा के श्राद्ध में बहुत कुछ खर्चा कर दिया, जिसके कारण वो कर्जे में डूब गए और अंत में उन्हें दादी माँ के कंगन बेचने पड़े।
इस पाठ से हम यह समझने में भी सक्षम हो जाते हैं कि हमें दूरदर्शी होना चाहिए।
इस पाठ से हमें ये भी सीखने को मिलता है कि हम भविष्य के लिए तैयार रहें और दूरदर्शिता से काम लें। जिस तरह लेखक के दादा ने उसकी दादी को सोने के कंगन पहनाए थे और वो सोने के कंगन काम आए ना, जब उनका परिवार कर्जे में डूब गया तो वो उसी कंगन को बेचकर कर्जा चुका देती हैं। तो दादी उनकी दूरदर्शी भी थी, उनके दादा दूरदर्शी भी थे। इसीलिए इस पाठ से यह भी शिक्षा मिलती है कि भविष्य की किसी भी होनी अनहोनी के लिए हमें हमेशा तैयार रहना चाहिए। बच्चों, मैंने आपको कहा हिंदी महीनों के नाम आप ढूंढ कर लिखें, बारह के बारह महीने। इसी तरह से यहाँ पर मैंने आपको पाठ पढ़ाते हुए इस किताब में कुछ बरसाती पौधों के नाम आए हैं। मैंने आपको बताया था ना, मोथा, साई, घेऊर, बन प्याज की जड़ें। तो बच्चों, आप ये भी पता करने की कोशिश करें कि बरसात के दिनों में आपके घर के आसपास या आपके गाँव में कौन-कौन से नए-नए बरसाती आते हैं और उन बरसाती पौधों में क्या कोई काम के भी हैं जो आपके घर में काम के आते हों, है ना? तो आप ये ज़रूर पता करने की कोशिश करें, आपको नए नए पौधों का पता चलेगा। उसी तरह से पाठ में एक जगह लेखक ने कहा है, आषाढ़ में आम और जामुन न मिले चिंता नहीं, अगहन में चिवड़ा और गुड़ न मिले दुख नहीं, चैत के दिनों में लाई के साथ गुड़ पट्टी न मिले अफसोस नहीं। देखा, पाठ में लेखक ने मौसम में खाए जाने वाले, अलग-अलग मौसमों में खाए जाने वाले फलों का और चीज़ों का नाम बताया है, जैसे आषाढ़ के महीने में आम और जामुन खाए जाते हैं, अगहन के महीने में चूड़ा और गुड़ गाँव में खाया जाता है। चिवड़ा मतलब जो आजकल आप पोहा कहते हैं ना, वो तो उसी तरह से चैत के महीने में लाई और गुड़ की चर्चा करता है। तो बच्चों, आप ये जानने की कोशिश करें कि हमारे मौसमी खान पान कौन से हैं। हम एक मौसम में या अलग अलग मौसम में किस किस मौसमी खान पान से जुड़े हैं। आप अपने गाँव में या अपने घर में खाए जाने वाले उन मौसमी खाद्य पदार्थों की सूची बना सकते हैं। एक जगह इस पाठ में लेखक ने बताया है कि
किशन भैया की शादी में।
रात जगे में घर की औरतें नृत्य करती हैं, अभिनय करती हैं, गीत गाती हैं। ऐसे में आप भी ये पता करने की कोशिश करें कि आपके घर में कौन-कौन से अवसरों पर कौन-कौन से लोकगीत, लोक नाच या अभिनय होते हैं। ये अपनी दादी से, नानी से, अपनी मम्मी से पता करने की कोशिश करें और सूची बनाएँ। कुछ लोकगीत याद करें, कुछ लोक नाचों में भाग लें, कुछ अभिनय में भाग लें, आपको बड़ा मज़ा आएगा। आएगा ना? आप लोग करेंगे ना? तो चलिए अब इस पाठ से संबंधित कुछ कुछ प्रश्न कर लें। तैयार हैं आप लोग? प्रश्न करें, आपको समझ आया ना पाठ? चलिए प्रश्न करते हैं। मैं आप लोगों को कुछ सवाल दूँगा और आपने सही उत्तर पर निशान लगाना है। चलिए देखिए, लेखक पूरी कहानी में किसकी बात कर रहा है? अब इसमें विकल्प देखिए, दादी, माता, किसकी बताओ? शाबाश, दादी की। अच्छा, दूसरा प्रश्न, दादी का व्यवहार कैसा था? कोमल या कठोर? बताओ बताओ। कोमल, बिल्कुल सही। दादी माँ किससे पैसे वापस मांग रही थी? रामी से या धन्नो से? याद आया आपको किससे मांग रही थी? धन्नो से, जो रामी की चाची थी, धन्नो से पैसे वापस मांग रही थी। दादी किस दादी किसकी शादी की तैयारी कर रही थी? बताओ, दादी किसकी शादी की तैयारी कर रही थी? किशन की या धन्नो की?
याद आया? किशन की, लेखक के किशन भैया की, है ना? दादी गाँव में सबकी मदद करती थी? जवाब दो, क्या सबकी मदद करती थी? नहीं या हाँ? हाँ, दादी सबकी मदद करती थी। अब सही गलत बताना आपने। दादी ने अपने बड़े बेटे को घर से निकाल दिया था क्योंकि उसके सिर पर बहुत कर्ज था। क्या ये सही है या गलत है? गलत है। उन्होंने अपने बेटे को घर से नहीं निकाला था, बल्कि उसके सिर पर के कर्ज को ख़त्म करने के लिए उसकी मदद की थी, है ना? चलिए आगे चलें। लेखक अपनी दादी से नफरत करता था या प्रेम करता था? प्रेम करता था, है ना? किशन की शादी में दादी ने बहुत उत्साह से काम किया। सही है या गलत? सही, है ना? दादी ने किशन की शादी में बहुत उत्साह से काम किया। अगला प्रश्न देखिए। दादी ने अपने कंगन देकर अपने बेटे की मदद की। सही या गलत? सही। दादी ने अपने बेटे का कर्ज उतारने के लिए उसे अपने कंगन देकर उसकी मदद की, है ना? चलो आगे अगला प्रश्न करें। दादी नहीं चाहती थी कि लेखक अपने भाई की शादी में शामिल हो। सही या गलत? गलत। लेखक अपनी भाई की शादी में इसलिए नहीं जा सका क्योंकि वो बीमार था, है ना? और जो मैंने आपको काम दिया है कि आप हिंदी महीनों के नाम लिखें, बारह के बारह महीनों के नाम, अपने घर के आसपास बरसात के मौसम में उगने वाले पौधों के नाम लिखें, देखें कौन-कौन से पौधे उगाते हैं। और आपके परिवार में अनेक उत्सवों पर जो लोकगीत या लोक नाच होते हैं उनके बारे में जानें और लिखें। आपको ये पाठ कैसा लगा? मुझे उम्मीद है आपको ये पाठ अच्छे से समझ आ गया और
आप अपनी दादी को और प्यार करने लगेंगे।
तो बच्चों, इसी के साथ हम आज का पाठ समाप्त करते हैं। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।